ये बात तैय हो गई कि बाप और मा में मा एहम है तो अब मैं पूछना चाहती हूँ कि ये बताईए कि दुनिया का सबसे पहला रिष्टा कौन सा है बाप का रिष्टा है या मा का रिष्टा है नहीं दुनिya का अगर कोई सबसे पहला रिष्टा है तो वो है जोजियत का रिष्टा इसलिए कि जनाब आदम अलेसलाम और जनाब हवा पहले एक दूसरे के शोहर और बीवी हुए बाद में बाप और मा बने तो गोया दुनिया का अगर कोई सबसे पहला रिष्टा है तो वो है जोजियत का रिष्टा तो अब शोहर और बीवी के रिष्टे में अबजल कौन है किसको फजीलत जायदा है या यू कहदू कि मर्द और और अरत में किसको फजीलत जायदा है तो इसको समझाने के लिए मैं आपके सामने एक वाकिया पेश करूँ एक मरतबा रसूल इखुदा बैठे हुए थे उनके सामने मौला अली बैठे हुए थे और रसूल इखुदा की गोद में इमाम हुसैन अलहिस्सलाम बैठे हुए थे मौला आली कभी मुस्कुरा मुस्कुरा के चेहरे रिसालत को देखते है कभी अपने बेटे हुसैन को देखते है और एक मरतबा पूछा या रसूल खुदा ये बताईए कि मुझ में और हुसैन में आपको कौन जायदा महभूब है इस से पहले कि वही नाजिल हो में हुसैन अलाईसलाम बोल उठे बाबा जान नाना जान को तो वो जायदा महभूब होगा कि जिसके फजायल जायदा होंगे मौला आली ने कहा बेटा तो तुम अपने फजायल बयान करो कहा बाबा मैं खांदाने रिसालत से हूँ मैं खांदाने रिसालत से हूँ पहले आप मैं बाब पर कैसे सकत कर सकता हूँ पहले आप अपने फजायल बयान कीजिए गुनजाईश होगी तो मैं अपने फजायल बयान कर दूँगा देखिए उस वक्त इमाम हुसेन की अम्र तकरीबं तीन या चार बरस की थी लेकिन जानते थे कि अवजल वो होगा कि जिसमें कमाल जायदा होंगे जिसका हुसने सीरत अच्छा होगा अब जो लोग अजवाज रसूल के लिए ये कहते हैं कि फ़ला बीबी रसूल खुदा को बहुत जायदा महभूब थी तो वो ये जान ले कि रसूल खुदा को वो भी भी जायदा महभूब होगी कि जिसका हुसने सीरत जायदा अच्छा होगा तो मैं अपने मौज़ू पर फिर पलटा हूँ इमाम हुसेन ने कहा बाबाजान पहले आप अपने फजायल बयान किजी बस मौला आली मुस्कुराए और अपने फजायल बयान करना शुरू किये मौला आली ने इर्शाद फरमाया मैं मौलूद काबा हूँ मैंने गहवारे में कल्ले अश्दर चीर दिया मैंने दस्ते रसूल पर तौरेत जुबूर और इंजील गुरान सुना दिया तरे रसूल पर सोकर वैदानियत को भी बचा लिया और नबुवत को भी बचा लिया मैंने दरे खैबर हुखाड़ा मैंने मरहबों अंदर को बचाड़ा खुदा ने मुझे अमीरल मुमिनीन बना कर भेजा इमामल मुत्तवीन बना कर भेजा यहां तक की मौला अली ने अपनी सत्तर फजीलते गिना डाली और जब सत्तर फजीलते गिना डाली तो पलट कर बेटे से कहा बेटा अब तुम अपने फजायल बयान करो बस अमाम हुसेन ने कहा बाबा अब मैं अपने फजायल क्या बेहान करूँ मेरे लिए तो सबसे बड़ी फजीलत की बात ये है कि काइनात में जैसा नाना मुझे मिला किसी को नहीं मिला काइनात में जैसा बाप मुझे मिला किसी को नहीं मिला काइनात में जैसी मा मुझे मिली किसी को नहीं मिली और काइनात में जैसा भाई मुझे मिला किसी को नहीं मिला तो इस वाके से साबित होता है कि इनसानों में अवजल वो होगा कि जिसमें कमाल जैदा होंगे या यू कहूं कि मर्द और और औरत में अवजल वो होगा कि जिसमें कमाल जायदा होंगे अब कमाल मर्दों के जिसमें भी है और औरतों के जिसमें भी है किसी में शुजात का कमाल है किसी में देखने का कमाल है किसी में सुनने का कमाल है किसी में हाफजे का कमाल है किसी में तहारत का कमाल है अगर शुजात में कमाल ना होता तो मौला आली तरे खैबर कैसे उखाड लेते अगर देखने में कमाल ना होता तो जिबरिल-एमीन किधर है देखकर कैसे बता देते अगर सुनने में कमाल ना होता तो जनाब सुलिमान चीटियों की आवास कैसे सुन लेते अगर हाफजे का कमान ना होता तो मौला अली दस्ते रसूल पर तोरे जुबूर इंजील और कुरान कैसे सुना देते और तहरत में कमान ना होता तो जनाब फातिमा जहरा मरकज आय तथिर कैसे बनती सल्वात पड़ी मौली तो रसूल की बेटी रसूल की बेटी अली की जोजाग अली की जोजाग अक्माळक की मादर नारे हेद्री नारे सल्वा तो कमाल मर्दों के जिसमें भी है और कमाल और्तों के जिसमें भी है तो इन कमालात का सेंटर कहां है कहीं तो मरकज होगा तो उल्माई कराम ने बताया कि इन कमलात का मरकज है रूख ये जिस्म कमाल नहीं दिखलाता रूख कमाल दिखलाती है अब दुनिया के तमाम मर्द और और उरत का अगर आप जैज़ा ले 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 तो उनमें दो ही चीज़ कॉमन है एक तो ये खाकई जिस्म दूसरे गाइब रूख रूख कमाल दिखलाना चाहती है तो जिस्म उसे दुनिया के सामने पेश कर देता है जिस्म और रूख में जो सबसे बड़ा फर्ख है वो ये है कि जिस्म कभी बच्चा होता है कभी जवान होता है कभी बुड़ा होता है लेकिन रूख ना कभी बच्चा होती है ना जवान होती है ना बुड़ी होती है रूख हमेशा एक जैसी रहती है और ये भी जान लिजिए कि मर्द और और उरत के जिस्में रूख एक जैसी है तो इससे तो अब ये बताईए के बात यहां तक साबित हो गई के मर्द और और औरत के में फर्ख है तो सिर्फ जिस्प का फर्ख है रू दोनों के जिस्प में एक जैसी है इसी फर्ख के सबब से जो बाते मर्दों के लिए महासी ने वो औरतों के लिए एप समझी जाती है और जो बाते औरतों के लिए महासी ने वो मर्दों के लिए एप समझी जाती है तो गोया घरस्ती चलाना, खानदान चलाना, रिष्टेदारिया चलाना एक टीम वर्क है उसमें ये नहीं होगा कि सुबा का नाश्ता तुम बनाओ दोपहर का खाना मैं बनाओंगी मर्द और और औरत की जब मजलिस पढ़े जाती है तो उसमें ये तस्वर आ जाता है औरतों के जहन में कि घर जाके मर्दों से कहेंगे कि सुबा का नाश्ता तुम बना और दोपहर का खाना हम बनाएंगे मैं बार बार ये कह रही हूँ कि जो बाते मर्दों के लिए महासिन है वो औरतों के लिए एप समझी जाती है जो बाते औरतों के लिए महासिन है वो मर्दों के लिए एप समझी जाती है और खांदान चलाना रिष्टेदारियां चलाना एक टीम वर्क है तो अब ये बताईए कि खांदान बनता किस्से है रिष्टेदारियां बनाता कौन है आप में से कुछ लोग कहेंगे कि मर्द बनाते हैं कुछ लोग कहेंगे कि औरत बनाती है लेकिन मैं आपके सामने दलील पेश करूँगी गोर से सुनिएगा अगर एक गाय का दूद एक लड़के और एक लड़की ने पी लिया है तो उनमें शादिया हो सकती है लेकिन अगर एक मा का दूद एक लड़के और एक लड़की ने पीया है तो उनमें शादियाँ नहीं हो सकती वो दूशरी की भाई बहन कहलाएंगे या यूँ कहूं कि एक बाप ने एक गाय का दूट पिलाके एक लड़के और एक लड़की की परवरिश कर दी है तो उनमें शादियाँ हो सकती है लेकिन अगर एक मा ने अपना दूद पिला के एक लड़के और एक लड़की की परवरिश कर दी है तो उसमें शादिया नहीं हो सकती वो दूशरी की भाई बेहन कहलाते है तो इससे साबित होता है कि खानदान औरत से बनता है रिष्टेदारिया औरत से बनती है यही वज़ा थी कि इसी रिष्टेदारी को परवर्दिगार आलम ने उस वक्त जिब्रीले अमीन को समझानी चाहिए कि जब पंजतन जेरे किसा आ गए है और एक मतबह जिब्रीले अमीन ने पूछा पालने माले वमन तहतल किसा तो आवाज एक खुदरता है कि हम फात्मतो वाबूहा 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 लहाज़ा अगर पंजतन की तहारत का कोई मरकज बना है तो एक और अरण बनी है सरवाद परे लिए अभी मैंने आपके सामने अर्स किया था कि दुनिया का अगर कोई सबसे पहला रिष्टा है तो वो है जोजियत का रिष्टा पुरान की बलागत पर एमान ले आईए देखी दो लवज है जोज और जोजा दोनों के माने समझ लीजे जोज के माने होते हैं जोडे के और जोजा के माने होते हैं बीवी के अब जोज के माने क्या जोडा कैसा जोडा जैसे इस दर्वाजे किसी भी दर्वाजे के दो पल्ले ले लीजे दोनों पल्ले बिल्कुल बराबर होते हैं अगर कोई पल्ला छोटा या बड़ा हो जाएगा तो दर्वाजा बराबर से बंद नहीं हो सकता है इसी को परवदिगार आलम ने सूरे बकर में जनाब आदम अलिए सलाम को मुखातिब करके कहा था आदम अंतावस जोजुकल जना अए आदम अपनी जोज को लेकर जननत में जाओ यानि अपने जोडै को लेकर जननत में जाओ देखे जोजा का ल辉ज नहीं ही इस्तेमाल किया इसलिए कि जनाब हवव उस वकट जनाब आदम ऐस सलाम की बीवी थी लेकिन लवज जोज रखकर एलान कर दिया कि देखो निगाहे खुद्रत में मर्द और अौरत दोनों बराबर है दोनों हम पल्ला है दोनों का स्टेटस बराबर है इन में ना कोई छोटा है ना कोई बड़ा है सल्वाद पड़ी मुहम्द कुरान अपने हबीब को मुखाटिब करके कहता है कि उस वक्त को याद करो कि जब के इमरान की बीवी ने दुआ की थी पालने वाले मेरे बत्न में जो बच्चा है मैं उसे तेरी नजर करना चाहते हूँ परवदिगार आलम ने इमरान की बीवी की दुआ को खुबूल किया और उसके बाद सुर्याल इमरान में जनाब मरियम की तरफ मुखाटिब करके इशाद फर्माता है जनाब मरियम के मुतलिक इशाद फर्माता है कि हमने उसकी परवरिश की दिल चाहता है अर्स करूँ परवदिगार तेरे ना हाथ है ना पैर है ना तेरी आगोश है फिर तुने कैसे परवरिश की तो आएट आगे कहती है वा कफह लह जकरिया हमने जकरिया को उसका कफील बनाया क्यों? क्योंकि जनाब मरियम मासूमा थी लहाज़ा एक मासूम गोट का इंतिखाब किया अब दुनिया के तमाम मर्द और और अपने को इसमत के तराजू में तौल कर देखें कि अगर मर्द मासूम हो गया है तो उसकी परवरिश गहरे मासूमा से कराती है लेकिन अगर और अरत मासूमा हो गई है तो उसकी परवरिश गहरे मासूमा से नहीं कराई है सलवाद पढ़िये महमन हुजाय के इस मंजिल पर आ जाने के बाद दिल चाहता है कि अर्श करू कि परवर्दिगार तूने अपने हबीद के लिए क्यों नहीं मासुम गोत का इंतखाव किया क्यों नहीं तूने जकरिया को भेज़ दिया तो अजब नहीं कि आवाजा है कि जकरिया का तो इंतकाल हो चुका है अच्छा तो जनाब ए इसा अलिए सलाम को ही भेज़ देता वो तो जिन्दा थे कहा कि अगर मेरे हबीब की परवरिश करने वाला जकरिया और इसा से मरतबे में बलंद ना होता तो मैं जरूर जकरिया और इसा को भेज़ देता मैंने घबरा कर पूछा कि परवतिगार जनाब ए अबु तालिब तो नभी नहीं है तो आवाज ए खुद्रताई बेशक कि अबु तालिब नभी नहीं है लेकिन ये जान लो इमामत है तो नसले अबु तालिब में है इमामत है तो सुल्बे अबु तालिब में है और इमाम का मर्तबा नबूवस से बलंद होता है लिहाज़ा अबु तालिब का भी मर्तबा बलंद है सलवाद पड़ी मुझा आज जो लोग जनाब अबु तालिब को साहब इमान नहीं समझते मुझसे बर्दाश नहीं होता मैं आपके सामने एक दलील पेश करना जाओंगी जिससे थाबित हो जाएगा कि जनाब अबु तालिब साहब इमान एलान रिसालत से कब जब सूर शोरा की आयत नाजिर हुई कि वांजीर शीरत अकल अक्रबीन ऐ मेरे हबीब अपने खराबतदारों को डराइए तो रसूल खुदा ने मौला अली को बिलाया और कहा या अली दावत का इहतमाम करो मौला अली ने दावत का इहतमाम किया चंद रोटिया एक बकरे की रान और थोड़े से दूड़ का खाना बहुत कम था लेकिन जब रसूल खुदा ने बुलाया तो चालीस लोग आ गए अब मेरा दिल चाहता है कि मैं पूछूं कि मौला अली ने दावत का इतमाम कहा किया क्या किसी पहाड़ी पर किया कहा नहीं क्या किसी मस्जिद में किया कहा नहीं तो फिर दावत का इतमाम कहा किया तो तारी अग्दाद जिस हकीकत को छुपाना चाहते थे उन्हें कहना पड़ा कि तबलीग दीन की पहली दावत का इतमाम ना किसी मस्जिद में हुआ ना किसी पहाड़ी पर हुआ ना किसी मैदान में हुआ अगर हुआ तो हजरत अबु तालिब के घर पर हुआ लेहाजा हजरत अबु तालिब के घर से हिदायत की ऐसी किरन फूटी कि जिसने आज सारे आलम को रोशन कर रखा है सलवाद पुड़ी मुम्माद तो मौला अली ने दावत का इहतिमाम किया चंद रोटियां एक बकरे की रान और थोड़े से दूट का लेकिन जब रसूले खुदा ने बुलाया तो चालीस लोग आ गए लोगों ने भर पेट खाना खाया लेकिन फिर भी खाना बज़ गया जिसे देखकर अबुलहब खड़ा हो गया और कहने लगा कि देखो मुहमद मुहमद ने कितना सक्त जादू किया है इनकी बात न सुनना और चलो यहां से लोग चले गए दूसरे दिन फिर दावत का इहतिमाम हुआ फिर लोगों ने भर पेट खाना खाया अबुलहब खड़ा हो के शोर मचाने लगा देखो मुहमद की बात न सुनना और चलो यहां से लोग फिर चले गए तीसरे दिन फिर दावत का इहतिमाम हुआ लोगों ने फिर भर पेट खाया ना खाया फिर अबुलहब खड़ा हो गया शोर मचाने के लिए मुझे एक बात समझ में नहीं आती अभी तो रसूल खड़ा ने कुछ कहा ही नहीं था अबुलहब कैसे समझ गया कि रसूल खड़ा कुछ कहना चाहते है तब ही तो कह रहा है कि मुहमद की बात न सुनना लहाद से पता चलता है कि एलान रसालत से कब्र और बात भी में भी लोग किर्दार रसूल से वाकिव थे लहादा जान के समझ गये थे कि रसूल खड़ा कुछ कहना चाहते है तो क्या जनाब अबु तालिब नहीं समझे होंगे कि रसूल खड़ा क्या कहना चाहते है बेशक समझेंगे तो फिर अगर अबुलहब खड़ा होके शोर मचा रहा था देखिए अगर जनाब अबुतालिब और अबुलहब का मज़भ एक था तो दोनों का रियक्शन भी एक होना चाहिए था यानि अगर अबुलहब खड़ा होके शोर मचा रहा था तो जनाब अभु तालिब को भी खड़े होके शोर जाना चाहिए ताकि मुहम्मद की बात न सुनो लेकिन तारीख गवा है कि एक मतब़ जनाब अभु तालिब घुसे में खड़े हुए भाई के गरिबान में हात डाला, एक मतब़ा जटका दिया भाई को घुटनियों के बल बैठाया और घुसे में कहा कि मैं तुम्हें उस वक तक नहीं जाने दूँगा जब तक मेरे भतीजा मुहम्मद अपनी बात पूरी न कर ले फिर मुस्कुरा कर चेहरे रिसालत की तरफ देखा और अपने भतीजे से कहा मेरे सरदार मेरे मौला आप जो बयान करना चाहते हैं बयान कीजे आप जो इर्शाद फरमाना चाहते हैं इर्शाद कीजे तो जनाब अबु तालिब ने अपने भतीजे को कहा मेरे सरदार मेरे मौला जनाब अबु तालिब तो खांदान के सरदार थे खुद खांदान के सरदार थे लेकिन अपने भतीजे को कह रहे हैं कि मेरे सरदार मेरे मौला तो इससे क्या साबित होता है इससे ये साबित होता है कि जनाब अबु तालिब ने सिर्फ अपने खादान का ही उन्हें सरदार नहीं कहा बलकि अपने दीन का भी सरदार कहा तो सोचिए कि जिसके दीन का सरदार बानिये इसलाम हो वारिस इकुरान हो वो क्यों कर काफिर हो सकता है सलवाद पढ़ एमाम तब मैं मौज़ू पर फिर पलटना चाहूंगी और मौला अली के उन तीन कौल का तस्किरा करना चाहूंगा कि चाहूंगी कि जिसका तालुक भी मर्द या और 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 अरफ से है लोग कहते हैं कि मौला अली ने इर्शाद फरमाया कि ओरत नाकुसूल अकल है नाकुसूल इमान है और नाकुसूल तरका है और इन तीनो कौल को पढ़ने के बाद मुसल्मान समझ बैठे या दुनिया के तमाम मर्द समझ बैठे कि ओरत नाकुसूल अकल है नाकुसूल इमान है नाकुसूल तरका है अब मैं दुन्या के तमाम मर्दों को गुखातिब करके कहना चाहूंगी कि हम अउर्टों की सरदार हैं जनाब मर्यम जनाब सारा जनाब आसिया जनाब हुआ और इनकी सरदार हैं जनाब फातिमा जहरा तो खुदा की गसं जनाब फातिमा जहरा नाकसुल अकल है नाकसुल इमान है नाकसुल तरका है नाकसुल अकल इसलिए नहीं कि मुबाले की एक फर्द है नाकसुल इमान इसलिए नहीं कि वो बतूल अजहरा हैं नाकसुल तरका है इसलिए नहीं कि वो रसूल इख़दा की तनहा वारे से शलमात पड़ी मुपत बाले आखको मालूम है कि रसूल इख़दा उस وقت ताजीम के लिए खड़े हो जाया करते थे जब फातिमा जहरा उनकी खिद्मत में आया करती थी तो रसूल खुदा ने सिर्फ अपनी ही बेटी को इजब नहीं दी बलकि दुनिया की तमाम बेटीों को इजब दी है और उन ओरतों को हुक्म दिया है उन ओरतों के लिए कहा है कि वो औरत बहुत बाबरकत है कि जिसके यहां बेटी की विलादत होती है अब जो लोग अल्टरा साउंड करवा के माओं के रह्मों में बेटीों को कतल करवा देते हैं वो देखें कि खुदा की कितनी बड़ी रहमत से महरूम रह जाते हैं खुरान भी कहता है खुदा कहता है कि खुदा जिसे चाहे बेटियां आता करे जिसे चाहे बेटा आता करे उसने भी अगर पहले नाम लिया है तो बेटी का नाम लिया है कि जिसे चाहे बेटियां आता करे जिसे चाहे बेटा आता करे रसूल खुदा इर्शाद फर्माते हैं कि बेटियां रह्मत है और बेटा नेमत है खुदा नेमत का तो हिसाब लेगा लेकिन रह्मत का कोई हिसाब नहीं भूगा एक मुकाम पर ये भी इर्शाद फर्माया है कि बेटी मेहनत है और बेटा नेमत है मेहनत पर सवाब मिलता है और नेमत पर कोई सवाब नहीं मिलता तो वो माबाप सोचें कि जिनके घर बेड़ियां बैदा होती है वो खुदा उन पर कितनी बड़ी रहमत नाजिल फरमाता है सल्वात पुड़ी मौन तो मौला अली ने इर्शाद फरमाया कि और नाकसुल अकल है जिसके बाद दुनिया के तमाम मर्द और ओरतों को नाकसुल अकल समझने लगे और दलील भी पेश की कि चुकि दो और अरत की गवाही एक मर्द की गवाही के बराबर होती है देखिए खुदा खालिक और अरत भी है और खालिक शहादत भी है खुदा औरत की मिजाद से भी वाकिफ है यानि उसकी हया हिचकी चाहड नरम दली से भी वाकिफ है तो दूसरी जाने अदालती कारवाईयों से भी वाकिफ है लिहादा उसने नहीं चाहा कि औरत गवाही देने जाए तो तनहा जाए और कुछ मौकर तो ऐसे हैं कि जहां औरत की तनहा गवाही भी काफी समझी जाती है जैसे बच्चे के जिन्दा या मुर्दा पैदा होने की गवाही औरत के किसी जिन्सी एप के गवाही और एक वाक है अभी पेश कर दूँ आपके सामने एक मरतबा हारुम रशीद के दरबार में एक बहुत खुबसूरत सी औरत थी जब हारुम रशीद ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाना चाहा तो उस औरत ने कहा कि मैं तुम्हारे बाप की जौजा रह चुकी हूँ जिस पर हारुम रशीद ने कादी अबू युसुफ को बलवाया और फत्वा बूचा कादी अबू युसुफ ने हारुम रशीद को खुश करने के लिए कह दिया कि ये औरत अपने दावे में तनहा है अब खिल्वत के मसले में औरत की तनहा गवाही को कुबूल ना करने पर अलमा एकराम आश्टा कादी अबू युसुफ को बुरा भला कहते हैं लहाजा इससे साबित हो गया कि कुछ मसले ऐसे हैं कि जहां औरत की तनहा गवाही भी काफी है सलवाद पढ़िये मुहम्माद वाले औरत ना गसुली मान है और इसकी दलील ये दी जाती है कि कुछ खास दिनों में औरत नमाज नहीं पढ़ सकती रोजा नहीं रख सकती तो मैं इस थाबित कर दूँ कि औरत नाकसुली मान भी नहीं है इसलिए कि देखिए खुदा का हुप्म है कि अगर नशे की हालत में हो तो नमाज से दूर रहो नशे की हालत में हो तो नमाज से दूर रहो सफर में हो तो पूरी नमाज की जना आधी नमाज पढ़ो तो क्या ये इमान के नाकस होने की दलील है अगर नहीं है तो बहुक में खुदा कुछ खास दिनों में औरत का नमाज ना पढ़ना रोजा ना रखना इमान के नाकस होने की कैसे दलील हो सकती है तीसरा कौल की ओरत नाकसल तरका है और दलील ये दी जाती है कि बाप की जायदाद में से उसको हिस्सा कम मिलता है तो देखिए अगर और ओरत को बाप की जायदाद में से हिस्सा कम भी मिलता है तो शोहर की जायदाद में से उसको हिस्सा मिल जाता है और ये भी जान लीजी कि और जिहाद जिहाद जंग दिफा वाजिब नहीं है उसका नानो नख़ा भी मर्द पर वाजिब है तो गोया और नाकुसल तर्का भी नहीं है लेकिन अब आप जरा नैजुल बलागा पे गोर करें नैजुल बलागा कब मरतब की गई मौला अली की शहादत के 400 साथ बार मरतब की गई उसके पर ये भी इंजाम है कि उसके मुक्तलिब नुस्खाजाद में भी फर्क है ये भी इंजाम है कि उसमें सेद रजी के कलम का भी कमाल है गौर करने की बात तो ये है कि मौला अली ने अगली एक कौल इर्शाद फर्माए है तो कब कहा है मौला अली ने इन तीनों कौलों को इर्शाद फर्माया है जंगे जमल के बाद तो हो सकता है कि मौला अली ने रवधार ही बढ़ती हो आप भी अगर इन तीनों कॉल में से सिर्फ लफ़े औरत हटाकर जंगे जमल की कमांडर इंचीफ का नाम रख दे तो ये तीनों कॉल बिलकुल सही हो जाएंगे इसलिए कि वो नाकुसल अकल भी थी नाकुसल इमान भी थी और नाकुसल तर्गा भी थी नाकुसल अकल इसलिए थी कि बावजूद कुरान के और रसूल के मना करने के घर के बाहर निकल आई नाकुसल इमान इसलिए थी कि वो पहले इमान पर इमान नहीं लाई थी एमाम हसन के जनादे बटतीर बरसाए थे और नाकुसुत तरका इसलिए थी कि रसूल खुदा की जायदाद की वो तना वारिस नहीं थी अगर हनफी लौ के मताबिक रसूल खुदा की जायदाद के हिस्से किये जाए तो तीन हिस्सों में बाटा जाएगा पहला जनाब फात्मा जहरा दूसरे उनके चचा अबास और तीसरे उनकी नौ बीवियों में तो तक्सीम कीजिए तो तीन बटा चार जनाब फात्मा जहरा का एक बटा आठ उनके चचा अबास का और एक बटा नौ में से नौ हिस्सा कीजिए तो अब आप खुद फैसला कर लीजिए सलवाद पढ़िए मुहम्मद वाले मुहम्मद वाले रसूल खुदा की जिंदीगी में ही बाद सहाबा के दिल में ये ख्याल आने लगा था कि हम बाद रसूल फ़ला बीवी से अख्त कर लेंगे लहादा इस ख्याल को खत्म करने के लिए परवतिगार आलम ने रिशात फर्माया कि अजवाज रसूल उम्मत की माँ है जिसको सुनने के बाद पढ़ने के बाद मुसल्मान अजवाज रसूल को जनाब फात्मा जहरा से भी मरतबे में बलं समझने लगे लहादा इस ख्याल को खत्म करने के लिए रसूल खुदा ने बार बार इर्शात फर्माया कि देखो फात्मा मेरी बेटी अपने बाप के लिए माँ का धरजा रखती है मेरी बेटी फात्मा जहरा से मुकाबला ना करना इसलिए कि तुम सिर्फ उम्मत की माँ हो और वो मेरी माँ है सरवाद पढ़िये माँ बेशक अगर फात्मा जहरा जैसी बेटी किसी बाप को अता हो जाए तो बेशक उसे उस बाप को चाहिए कि खुदा का शुकर अदा करे इसलिए कि जनाब फात्मा जहरा वो भी भी हैं कि जिनके अख्द का फैसला भी अगर किसी ने किया है तो खुदा ने किया है एक मरतबा कुछ लोग रसूल खुदा की खिदमत में आए और कहा या रसूल खुदा हम स्यदा के अख्द के बारे में आप से कुछ कुछ कुफटगू करना चाहते हैं कहा मुझे स्यदा के अख्द करने का हक नहीं है कहा आपको नहीं अरे आप तो बाप हैं तो फिर किसे हैं कहा खुदा को है लोग खामोश हो गए लेकिन जब बजमे रसूल से जाने लगे तो कहते हुए गए कि शायद मालूम होता है कि रसूल खुदा अपनी बेटी का अख्द नहीं करना चाहते लेहाज़ा बहाना बना रहे हैं बस ये जुमला उनकी जबान से निकलना था कि एक मरतबा आवाज खुदरत आई आए रसूल कह दो स्यदा का अख्द उस्से होगा कि जिसके दर पे सितारा उतरेगा बस रसूल खुदा ले इनान कर दिया कि स्यदा का अख्द उस्से होगा कि जिसके दर पे सितारा उतरेगा जब ये खबर लोगों को मालूम हुई तो तारीख बताती है कि उस रात लोग सोए नहीं रात बार अपने सेहन में जाकर खड़े रहे और आस्मान की तरफ देखते रहे गी देखें तो सितारा किसके दर पे उतरता है कि एक मरतबा लोगों ने क्या देखा कि एक सितारा तूटा अज़्जमीन की जानिब चला लोगों की धड़कने बढ़ गई कि नजाने किसके दर पे उतरेगा फिर लोगों ने क्या देखा कि सितारे का रुख महले बनी हाशिम की तरफ है और धड़कने बढ़ गई कि फिर क्या देखा लोगों ने किसी तारा इने एक मRतबा तवाफ करना शुरू किया तवाफ करने के बाद एक मरतबा अली के डुहड़ी की जानिब चला मौला अली नमाज में मशूर थे कि एक मरतबा सितारा दर पे उतरा और सय्यटा के अग्द का फैसला हो गया दिल चाहता है कि सितारे से पूछूँ ऐ सितारे क्या तू अली के देहुड़ी नहीं पहचानता था कि जो तू इतना भूम फिरने के बाद तवाफ करने के बाद अली के देहुड़ी पर उत्रा है तो अजब नहीं कि सितारा जवाब दे हो पहचानता था बहुत अच्छे से जानता था लेकिन अगर मैं आसमान से तूटकर सीधे अली की ड्योवड़ी पर उतर जाता तो दुनिया वाले कह देते इत्तिफाक से सितारा तूटा और अली के दर पे गिर गया मैंने तवाफ करके बता दिया कि देखो जान बूज कर हुक्म खुदा से अली के दर पे उतरा हूँ मुस्तालवाद पड़ी हाँ आए एक बास समझ में नहीं आती मालीजे अभी यहां पर खबर आ जाए कि एक सितारा तूटकर गिरने वाला है तो भगदर मत जाएगी कोई इंतजार में नहीं बैठेगा कि देखें तो सितारा कहां पे गिरेगा लेकिन उस रात लोग अपने घरों के बाहर निकलाए यह देखने के लिए कि सितारा कहां पे उतर ला है तो क्या वज़ाती लोग यह खबर सुनकर भागें क्यों नहीं दरसल वज़ा यह थी कि रसूल खोड़ा ने सितारे के उतरने की खबर दी थी सितारे के गिरने की खबर नहीं दी थी जाती है लेकिन जो शे उतरती है वो खुद भी महफूज रहती है और दूसरे को भी नुखसान नहीं पहुचाती है सलवाद पर ये महां बेशक नसूले खुदा ने इस शाद फरमाया कि मेरी बेटी ने बाद के लिए माँ का दर्जा रखती है देखो फातिमा से मुकाबला ना करना है तुम सिर्फ उम्मत की माँ हो और वो मेरी माँ है लेकिन अफसोस बाद शहादत रसूल कौन ऐसा जल्म है जो बीवी पर नहीं हूँ रसूले खुदा की शहादत के बाद के हुजरे अजवाज रसूल को दे दिये गए और बीवी से फिदक छीन लिया गया जनाब सियदा ने फरियाद की थी कि बाबा आपके बाद मुझ पर इतने मसाइब गिरे कि अगर दिन पर गिरते तो रात में तबदील हो जाते मेरा दिल कहता है कि जब रूह सियदा दुनिया से जा रही हुए तो सिर्फ रूह रिसालती नहीं सिर्फ रूह अंबिया ही नहीं बलकि खूरों ने भी बढ़के ख़दम बोसी की होगी जनाब खदीजा ने अपनी बाहें पहला दी होगी आँ मेरी बेटी मेरी आगोश में आजा उन्हें बड़े मसाइब उठाएं तेरे पहलू पे जलता हुआ दर गिराया गया तेरे मुहसिन की शहादत होगी तो अजब नहीं कि जनाब फातिमा जहरा ने अपनी मुसीबत बयान करनी चाही हो तो रसूल खुदा ने कहा हो बेटी अभी तुम अपने मसाइब ना बयान करो मेरी लाल अभी तुम्हें अपनी बेटी जनाब की मुसीबत देखनी है अभी तुम्हें कर्बला का मनजर देखना है अभी तुम्हें अबास के कटे हुए बाजू देखने है अभी तुम्हें अली अकबर के सीने में धजा हुआ बर्ची का फल देखना है अभी तुम्हें कासिम की पामा लाश देखनी है हाए तुम्हें अभी अली अफ़र के गले पर तीरी सित्म देखना है हाए तुम्हें अभी अपने लाल के लाशे पर पहुचना है अपने लाल का मातम करना है मैं कहूंगी बीबियो इमाम हुसेन की शहादत पर ना सिर्फ जनाब स्यदा रोई है ना सिर्फ रसूल खुदा और मौला अली रोई है बलकि जमीन और आस्मान रोई है चरिंद और परिंद रोई है यहां तक की जिन तक रोई है नायकियों तो मैं बता देती है एक रावी का बयान है कि एक मरतबा मैं अपनी कश्टी पसवार होके कहीं जा रहा था कि तूफान आया और मेरी कश्टी डूब गए मैं एक लकड़ी के तख्ते के सहारे किनारे पहुचा तो मैंने क्या सुना कि एक जानिब से किसी के रोने की आवाज आ रही है अरे वो इस तरह से बेहन कर रहा है जैसे उसका अजीज कोई उससे पिछड़ गया हो मैं उस आवाज की जानिब चला तो मैंने क्या देखा एक खौफनाख से इंसान और एक जल्ती जमीन पर बैठा हुआ कुछ लिखता जाता है और अपना सरो सीना पिरता जाता है रावी कहता है कि मैं डरता डरता उसके करीब पहुचा पीछे से जब मैंने देखा तो मैंने क्या देखा कि वो जमीन पर हाई हुसें हाई हुसें लिखता जाता है और किरियां फर्माता जाता है मैंने जो अपने आखा का नाम जमीन पर लिखा हुआ देखा तो मैं समझ गया ये कोई मेरे आखाना जाने वाला है रावी कहता है कि मैं उसके सامने गया उसने पूछा कि ए भाई तू कौन है मैंने अपना बाख़ा बयान किए पजाफर का नाम सुनना था कि एक मतबर रावी ने तबब कर गा ए जाफर मैंने सुना है मैंने किताबों में पढ़ा है कि तुम उस वक्त कर्बला में माजू होते जब कि शिप्र मेरे आगा के कले पर कुद खंजर चला रहा था ए जाफर तुम मुझे कर्बला का आँखों देखा हाल बयान कर दो हाई जाफर ने जो कर्बला का नाम सुना तो सारों कतार रोने लगे और का ए रावी देशनो चाफर कर्बला की दास्तान बयान करने जा रहा है ए भाई मैं अपने तख्त पर बैठा हुआ खुशिया मना रहा था कि कुछ जिन मेरे पास आए और बोले ए जाफर तुम खुशिया मना रहा है अरे सुयना का लाल नगा आदा में गिरा हुआ है अरे जल्दी चलो कहीं देर ना हो जाए मैंने अपने तख्त और ताप छोड़ा और कर्बला की जानिब चला मेरा दस्तूर था कि जब भी मैं नजब से गुजरता था तो अपने आखा पौला अली को सलाम जरूर करता था और मुझे मेरे सलाम का जवाब भी मिलता था लेकिन अब जो मैंने सलाम किया तो मुझे मेरे सलाम का जवाब नहीं मिला अरे मैं समझ गया कि मेरा आखा मौला भी कर्वला में मौझूद है मैंने कहा ऐसा आखियों चलती चलो कहीं है सादाओं की देर हो जाए मैं फुराद के किनारे पहुचा अरे मैंने क्या देखा एक लाश के दोना बाजू कटे हुए है मैं घबरा करी दर हुदर देखने लगा मैंने क्या देखा कि रसूल खुदा खड़े है मौला अली खड़े है अंबिया खड़े है मलाइका खड़े है मैं सफो कचीरता हुआ आगे बड़ा मैंने क्या देखा कि मेरा आका हुसे नर्गे आदा में गिरा हुआ है मैंने सलाम किया मेरे फाला ने पलड कर देखा कहा जाफर इस वक्त कैसे आना हुआ कहा आका मैंने सुना है कि आप ती दिन के प्यासे है आका फुराद करीब है मुझे इजादा दे दीजे कि मैं आपको पानी पिला दू कहा नहीं जाफर मैं पानी नहीं पीना चाहता पुझा आका पानी क्यों नहीं पीना चाहते कहा ए जाफर तुम जानना चाहते हो कि मैं पानी क्यों नहीं पीना चाहता अरे इसी पानी के लिए देखो मेरा भाई या पास अपने पास उकटाए हुए सो रहा है अरे देखो इसी पानी के लिए मेरे कडिय जवाद के सीने पर पर्ची का पर्दसा अरे जो मैंने पर्ची केजरी जाए अरे अकबर का कलेजा निकल बुरा तुम जानना चाहते हो कि मैं पानी क्यों नहीं पीना चाहता अरे मुनननी सी कबर देख रहा हूँ अरे मुन मेरे छे माईने की असखर की कबर है अरे मिरे ला ने आखरी बार अपने सूखे होटो पर जबार बिराई दी पानी का सवाल किया था अरे पानी के अवज में अर्गला ने दीन माल का दी चला दिया अरे मेरे लाल के खुश्ग गले और नाक और कई को चीरता हुआ तीन निकर गया मेरे लाल मेरे आदों पर शहीद हो गया कहा जाद कहा ए आका मुझसे अपरदाश नहीं होता ए आका मुझे भी अजासत दे दीजे जनकी कहा नहीं जाफर अब तुम पलट जाओ कहा है आका आप मुझे जाने को क्यों कहते हैं कहा है जाफर अब सिर्फ तुम ही नहीं जाओगे बलकि मलाइका भी वापस जाएंगे अब या भी जाएंगे अरे अब मेरी मा की सवारी आ रही है अरे मेरी माँ खुल्द से सियाक अपनी गले में डाले हुए अपनी को फैलाए हुए आ रही है जाफर ने का मैंने जो पलट ना चाहा तो मैंने क्या देखा अरे शिब्र कुद खजर लिये हुए मेरे आखा की गंदर पे चला रहा है एक मतबा से आदिया उड़ने लगी फुराद का पानी ने तो उच्छलने लगा तो जब में आवास कुझी अरे रावी मैंने क्या देखा मेरे आखा कासर नो के गंदर पे पलंदो चुका है क्या है कर दो